प्रिय विद्यार्थियों, आज हम बीए पार्ट FIRST YEAR का सेकेंड पेपर भारत में समाज के अंतर्गत नया अध्याय शुरू करेंगे, नातेदारी किनशिप। मानव समाजों की सामाजिक संरचना एवं व्यवस्था का निर्माण नातेदारी द्वारा होता है। हम मानव समाज की किसी भी बात को तब तक नहीं समझ सकते जब तक कि उनकी नातेदारी व्यवस्था का पूर्ण ज्ञान नहीं हो। नातेदारी की विशेषताएं, समरक्त तथा विवाह संबंध, आयु भेद, लिंग भेद, पीढ़ी भेद आदि आदिम, ग्रामीण एवं नगरीय समाजों की सभी व्यवस्थाओं तथा कार्यों को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करते हैं। विभिन्न व्यक्तियों के परस्पर संबंध, कर्तव्य, अधिकार, सत्ता आदि भी नातेदारी के द्वारा निश्चित किए जाते हैं। नातेदारी का अर्थ एवं परिभाषा। चार्ल्स विनिक के अनुसार नातेदारी व्यवस्था में समाज द्वारा मान्यता प्राप्त वे संबंध आ सकते हैं जो कि माने हुए एवं रक्त संबंधों पर आधारित हो। इन्होंने स्पष्ट किया है कि नातेदारी में दो प्रकार के संबंध आते हैं। नंबर एक, माने हुए संबंध। नंबर दो, रक्त संबंध। लेकिन सभी रक्त संबंध नातेदारी में नहीं आते हैं, केवल वे ही रक्त संबंधी आते हैं जो समाज द्वारा मान्यता प्राप्त होते हैं। वैवाहिक एवं गोद संबंध भी समाज द्वारा मान्यता प्राप्त होने चाहिए। लेवी स्ट्रॉस के अनुसार नातेदारी व्यवस्था वंश अथवा रक्त संबंधी कर्म विषयक सूत्रों से निर्मित नहीं होती जो कि व्यक्ति को मिलती है। यह मानव चेतना में विद्यमान रहती है या विचारों की निरंकुश प्रणाली है, वास्तविक स्थिति का स्वतः विकास नहीं है। निष्कर्ष के तौर पे नातेदारी व्यवस्था समाज द्वारा मान्यता प्राप्त अमूर्त व्यवस्था है जो मानव चेतना में विद्यमान होती है। यह विवाह, मान्य संबंध तथा वंशावलियों के द्वारा निर्धारित तथा वर्णित होती है। नातेदारी के भेद। मानव समाजों में मुख्य रूप से नातेदारी के निम्न दो भेद मिलते हैं। नंबर एक, विवाह संबंधी नातेदारी। नंबर दो, रक्त संबंधी एवं कल्पनात्मक नातेदारी। नंबर एक, विवाह संबंधी नातेदारी। नातेदारी में प्रथम प्रकार का संबंध वैवाहिक संबंध है जो सामाजिक या कानूनी आधार पर मान्य होना चाहिए। इसे विवाह संबंधी नातेदारी कहते हैं और इसे संबंधित संबंधियों, पति पत्नी आदि को विवाह संबंधी स्वजन कहते हैं। जब एक पुरुष का विवाह होता है तो उसका अन्य अनेक व्यक्तियों से संबंध स्थापित हो जाता है, जैसे पति, दामाद, जीजा, फूफा, मौसा, साड़ू, बहनोई आदि। इसी प्रकार स्त्री भी पत्नी, बहू, भाभी, चाची, मामी, देवरानी, जेठानी, सलेज आदि विवाह के द्वारा बन जाती है। नंबर दो, रक्त संबंधी एवं कल्पनात्मक नातेदारी।
नातेदारी में द्वितीय प्रकार का संबंध रक्त संबंध है, जो सामाजिक या कानूनी आधार पर मान्य होना चाहिए। इसे रक्त संबंधी नातेदारी कहते हैं और इससे संबंधित संबंधियों को रक्त संबंधी स्वजन कहते हैं। नातेदारी की श्रेणियाँ। सभी समाजों में व्यक्ति अनेक संबंधियों से संबंधित होता है। ये संबंध किसी से कम या अधिक निकटता के होते हैं। नातेदारी में इन संबंधों की निकटता तथा दूरी का अध्ययन करने के लिए संबंधियों के निम्न प्रकार वर्गीकृत किए गए हैं तथा उनकी व्याख्या की गई है। मुर्डॉक ने नातेदारी की निम्न श्रेणियाँ बतलाई है। नंबर एक है प्राथमिक संबंधी। कर्ता के प्राथमिक संबंधी वे होते हैं जिनसे कर्ता का सीधा संबंध होता है। कर्ता के तथा प्राथमिक संबंधी के बीच में अन्य कोई मध्यस्थ संबंधी नहीं होता है। पति तथा पत्नी मात्र ऐसे प्राथमिक संबंधी है। नंबर दो, द्वितीयक संबंधी। कर्ता के द्वितीयक संबंधी वे होते हैं जो कर्ता के प्राथमिक संबंधों के प्राथमिक संबंधी होते हैं, परंतु कर्ता से सीधे संबंधित नहीं होते, जैसे कर्ता के पिता का पिता। नंबर तीन, तृतीयक संबंधी। व्यक्ति के तृतीयक संबंधी वे होते हैं जो कर्ता के प्राथमिक संबंधी के प्राथमिक संबंधी के प्राथमिक संबंधी होते हैं, जैसे कर्ता के पिता के पिता का पिता अर्थात परदादा तृतीयक संबंधी कहलाता है। नंबर चार, दूर के संबंधी। तृतीयक संबंधी के प्राथमिक, द्वितीयक आदि संबंधी कर्ता के दूर के संबंधी कहलाते हैं। मुर्डॉक ने इन्हें दूर के संबंधियों की श्रेणी में इसलिए रखा है क्योंकि इनसे कर्तव्य और अधिकार के संदर्भ में पारस्परिक संबंध, अंतःक्रिया आदि बहुत कम तथा प्रभावहीन सी होती है। वंशानुक्रम, पदाधिकार, उत्तराधिकार और निवास। नातेदारी व्यवस्था के विभिन्न पक्षों का अध्ययन करने के पश्चात नातेदारी व्यवस्था से संबंधित वंशानुक्रम, पदाधिकार, उत्तराधिकार और निवास पर विचार किया जाना अत्यंत आवश्यक हो जाता है। नंबर एक, वंशानुक्रम। वंशानुक्रम का अर्थ मान्यता प्राप्त उन सामाजिक संबंधों से लिया जाता है जिन्हें कोई व्यक्ति अपने पूर्वजों के साथ जोड़ता है जिनकी वह संतान है। उदाहरण के लिए एक परिवार की यदि पाँच छह पीछे की पीढ़ियाँ देखी जाएँ तो वे अपने परिवार का स्रोत अपने से पूर्व की पीढ़ी से मानते हैं जो कि वास्तविक उत्पत्ति है। वंश का निर्णय दो आधारों पर किया जा सकता है। अगर वंश पिता की दिशा एवं नाम से जा, से जाना जाता है तो पितृवंशीय वंशानुक्रम कहा जाता है। यदि वंश माता की दिशा पर है तो इसे मातृवंशीय वंशानुक्रम कहते हैं। भारत के समाजों में दोनों प्रकार के लक्षण पाए जाते हैं। वंश से संबंधित निम्नलिखित तथ्य महत्वपूर्ण है। नंबर एक, वंश का संबंध जन्म स्रोत से होता है। नंबर दो, ये जन्म स्रोत वास्तविक होते हैं, काल्पनिक नहीं। वंश के आधार पर संगठित समूहों में जिनमें सामाजिक अंतःक्रियाएँ होती है उनमें घनिष्ठ संबंध होते हैं। वंश प्रणाली का वर्गीकरण।
वंश व्यवस्था को प्रायः निम्नलिखित रूप में विभाजित किया जा सकता है। नंबर एक पितृवंशीय, नंबर दो मातृवंशीय, नंबर तीन द्विवंशीय। नंबर एक पितृवंशीय वंशानुक्रम। जब वंश पिता की ओर से चलता है तो उसे पितृवंशीय वंशानुक्रम कहते हैं। भारत के अधिकांश समाजों में पितृवंशीय वंशानुक्रम की प्रथा है। नंबर दो, जब वंशानुक्रम स्त्री से जोड़ा जाता है तो उसे मातृवंशीय वंशानुक्रम कहते हैं। दक्षिण भारत में इस प्रकार के परिवार पाए जाते हैं। नंबर तीन, जब वंश माता और पिता दोनों से गिना जाता है तो उसे द्विवंशीय वंशानुक्रम कहते हैं। आदिवासी समाज में कुछ समूह ऐसे मिलते हैं जिनमें वंश माता और पिता पक्षों की ओर चलता है। वंशानुक्रम के प्रकार। भारतीय समाजों में वंशानुक्रम के अनेक प्रकार हैं। वंशानुक्रम के आधार पर सामाजिक जीवन के विभिन्न पक्षों के संगठन का निर्धारण होता है कि यह संगठन किन पक्षों में हो सकता है और किन पक्षों में नहीं हो सकता है। वंशानुक्रम के आधार पर संपत्ति में उत्तराधिकार, पदाधिकार का निश्चय किया जाता है। पदाधिकार। पदाधिकार शब्द का प्रयोग पद के संचरण की व्यवस्था के लिए किया जाता है। पिडिंगटन के शब्दों में पदाधिकार अथवा पदोत्तराधिकार के नियम वे हैं जो पद अथवा पदवी के संचरण को तय करते हैं। पदाधिकार को दो रूपों में देखा जा सकता है। नंबर एक, पितृवंशीय पदाधिकार। नंबर दो, मातृवंशीय पदाधिकार। पितृवंशीय पदाधिकार में पिता का पद उसके बेटे को दिया जाता है। मातृवंशीय पदाधिकार में पद उसके मातृवंशीय सदस्य को हस्तांतरित होता है। उत्तराधिकार। उत्तराधिकार में संपत्ति का संचरण होता है। समाजों में जिस तरह पद का संचरण किया जाता है, उसी भांति संपत्ति का भी हस्तांतरण किया जाता है। पिडिंगटन के अनुसार एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संपत्ति के संचरण को नियमित करने वाले नियम उत्तराधिकार हैं। उत्तराधिकार के संचरण के अनेक आधार हैं, जो निश्चित करते हैं कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संपत्ति का उत्तराधिकारी कौन होगा। इसे इस प्रकार से दर्शाया गया है। नंबर एक है वंश और लिंग। समाज में वंश और लिंग के आधार पर उत्तराधिकार को दो रूपों में देखा जा सकता है। नंबर एक पितृवंशीय उत्तराधिकार, नंबर दो मातृवंशीय उत्तराधिकार। पितृवंशीय उत्तराधिकार में संपत्ति का हस्तांतरण पिता से पुत्र को किया जाता है। स्त्रियों व पुत्रियों को संपत्ति में कोई अधिकार नहीं होता है। मातृवंशीय उत्तराधिकार में संपत्ति का हस्तांतरण माता से पुत्री की ओर होता है। संपत्ति में पुत्रों को कोई अधिकार नहीं होता है। नंबर दो, आयु एवं अग्रता क्रम। पिता अथवा माता की मृत्यु के अनंतर संपत्ति का वितरण किस प्रकार किया जाए, इस संबंध में अनेक नियम पाए जाते हैं। कुछ समाजों में संपत्ति का हस्तांतरण माता अथवा पिता की मृत्यु के अनंतर सबसे बड़े बेटे को किया जाता है, इसे ज्येष्ठाधिकार कहा जाता है। कभी कभी कुछ समाजों में संपत्ति का हस्तांतरण सबसे छोटी संतान को किया जाता है, इसे कनिष्ठाधिकार कहा जाता है। नंबर तीन, वसीयत। कुछ समाजों में माता पिता अपने मृत्यु के पूर्व अपनी संपत्ति के हस्तांतरण को लिखकर बता जाते हैं कि उनकी मृत्यु के बाद कौन उस संपत्ति का उत्तराधिकार होगा। इसे वसीयत लिखना कहा जाता है। नंबर चार, अन्य आधार। संपत्ति के उत्तराधिकार के अनेक नियम हैं। कुछ समाजों में संपत्ति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होती है, किंतु कुछ समाजों में इनसे अलग नियम पाए जाते हैं। जैसे अरंडा जनजाति में जुरंगा एक पवित्र वस्तु का नाम है, उसे स्त्री स्वामिनी अपने छोटे भाई को देती है। लोबी जनजाति में पिता से पुत्र एवं माता से पुत्री को संपत्ति दी जाती है, किंतु पशु संपत्ति सदैव पुत्रों और भतीजों को ही दी जाती है। निवास स्थान। निवास स्थान के आधार पर भी नातेदारी व्यवस्था निर्धारित होती है। सामान्यतः पति पत्नी और उनके बच्चे एक स्थान पर निवास करते हैं। विवाह के उपरांत पति पत्नी कहाँ रहते हैं, इसके भी कुछ नियम हैं। निवास स्थान को प्रभावित करने वाले अनेक तत्व हैं, जैसे परिवार में सदस्यों की संख्या, लिंग, व्यवसाय, संपत्ति, उत्तराधिकार आदि। मुर्डॉक ने छह प्रकार के निवास स्थानों का उल्लेख किया है। नंबर एक, पितृस्थानीय। विवाह के बाद वधु अपने पति के माता पिता के पास जाकर रहती है तो यह पितृस्थानीय निवास व्यवस्था कहलाती है। नंबर दो, मातृस्थानीय। यदि लड़का विवाह के उपरांत अपनी पत्नी के माता पिता के घर अथवा उनके पास जाकर रहता है तो वह मातृस्थानीय निवास कहलाता है। नंबर तीन, मातृ पितृ स्थानीय। कुछ समाजों में नव दंपति विवाह के बाद एक साल अथवा प्रथम बच्चे के जन्म तक वधु के माता पिता के यहाँ जाकर रहते हैं और उसके बाद स्थायी रूप से लड़के के माता पिता के पास जाकर रहते हैं। इसे मातृ पितृ स्थानीय व्यवस्था कहा जा, जाता है। नंबर चार, नवस्थानीय। जब नव विवाहित दंपति नया आवास स्थापित करते हैं जो दोनों के ही माता पिताओं से स्वतंत्र अलग स्थान पर होता है तो ऐसी आवास व्यवस्था नवस्थानीय कहलाती है। नंबर पांच, मातुल स्थानीय। कुछ समाजों में विवाह के बाद वैवाहिक दंपति वर के मामा के पास रहते हैं। वर वधु कोई भी किसी के माता पिता के साथ नहीं रहता तो वह मातुल स्थानीय कहलाता है। नंबर छह, द्विस्थानीय। कुछ समाजों में विवाहित दंपति को माता अथवा पिता में से किसी एक के यहाँ या पास में रहने की अनुमति दी जाती है तो उसे द्विस्थानीय निवास कहा जाता है। धन्यवाद।